तो आज की हमारी रेसिपी है राइस पोटेटो लॉली पॉप तो यह मैंने बनाया हुआ है तो यह देखिए बच्चों को बहुत पसंद आता है और आप भी बड़े भी खा सकते हैं तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं कि यह कैसे बनता है अगर मेरे चैनल को आपने अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सबस्क्राइब कर लिए जगा पास में ही बैल ऐकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करिएगा ताकि मेरी आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो राइस पोटेटो लॉली पॉप बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए चावल तो यहां पर मैंने रात के बचे हुए चावल लिये हैं आप इनको तुरणद बनाकर भी युज़ कर सकते हैं, बना सकते हैं, राइस, पोट INTER, लोलीपोप और यहाँ पर मैंने लिया है, ब्रैट क्रम्स, यह मैंने घर पर बनाया है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और यहां पे मैंने लिया है चाट मसाला जीरा पाउडर और यह एक मीडियम साइस का कटा हुआ प्याज है और यहां पे मैंने लिया है नमक, हरी मिर्च, ओईल, हरा धनिया और यह मैंने लिया है चामल का आटा जिसको मैंने पानी डाल के गोल बना लिया है आप कॉन फ्लोर भी यूज कर सकते हैं और यहां पे मैंने लिया है तीन साइस के बड़े आलू जिसको बॉइल करके मैंने काट लिया है और यहां पे मैंने लिया है आधा चमज हल्दी और फदूल भी पोप बना सकते हैं तो बीवाणा कोढ़ीद कि और तो सबसे पहले हमें आलू को कड्डूकष कर लेते हैं यह स्काूल समेट ौब बावल में ले लेना है आपको और इसमें हम एड़ करेंगे जो कदू कस किये थे वो आलू और प्याज थोड़ा साहरा धनिया हरी मिर्च जीरा पाउडर चाट मसाला और यहां पर जो लिया था हल्दी पाउडर और लालमच पाउडर वो एड़ कर देंगे और नमा काप अपने हिसाब से तो अब हमें इसे अच्छे से मैश कर लेना है यहां पर मैंने इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है सारे मसाले एड़ करके तो अब हमें इनकी छोटी-छोटी सी बाल्स बनाना है तो चलिए अब हम इनकी बाल्स बनाते हैं तो सबसे पहले आप अपने हाथों में तेल ल कुछ इस तरह से बनाना है तो अब हम इन सारी लॉली पॉप को बना लेते हैं यह देखिए मैंने इनकी बॉल्स बना ली है आप लॉली पॉप की जगह मतलब टिक्की भी बना सकते हैं तो मैंने अभी सिर्फ थोड़ा सा ही यूज किया है मिक्षरन बाकी का मैं टिक्की अब आपको यह एक बॉल है आपको यह जो आप हमने चामल का आटा लिया था उसमें ऐसे डिप करना है और जो ब्रेड क्रम्स है उसमें ऐसे कोटिंग करना है यह देखिए कुछ इस तरीके से यह देखिए और बन बाई बन आपको सारी बॉल्स कर लेना है यह देखिए इन इन सभी को मैंने रेडी कर लिया है अब आपको इनको डीप फ्राई करना है तो गैस पे मैंने पैन चड़ाया हुआ है अब इसमें ऑईल भी डाला हुआ है तो आपको मीडियम फ्लेम पे इन सभी को फ्राई करना है यह देखिए सभी को मैंने डाल दिया है अब इनको मेडियम फ्लिम पर हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन हो जाने के बाद हम इनको एक प्लेट में निकार लेंगे और गर्मा गर्म इनको हम सर्व कर सकते हैं यह देखिए यह फ्राइ हो चुकी थी और मैंने इनको एक प्लेट में निकाल लिया है और उपर से मैंने टूथपेक यूज़ किया है लॉली पॉप का शेप देने के लिए और गार्निशिंग के लिए मैंने धनिया यूज़ किया है यह देखिए यह बच्छों को बहुत पस करना ना भूलें ताकि मेरे आगी की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो मिलती हूँ नेक्स वीडियो मैं नेक्स रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई